studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, आज से मोदी 3.0 स्टार्ट होने जा रहा है। मतलब प्रधानमंत्री मोदी जी शपथ लेंगे आज और साथ ही साथ जो तीसरा टर्म है वो उनका स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन इन सारी चीजों के बीच एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आपको पता होना चाहिए कि 10 साल के बाद फाइनली भारत में Leader of Opposition का पद मिलेगा लोकसभा के अंदर, क्योंकि पिछले दो चुनाव से आप देख रहे होंगे Congress party के पास इतनी भी सीट नहीं आ पा रही थी जिसकी वजह से वो Leader of Opposition का जो टैग है वो भी ले सकें। लेकिन फाइनली ये होने जा रहा है। ये खबर आप देख सकते हो, सीडब्ल्यूसी मीट, बेसिकली जो कांग्रेस की वर्किंग कमेटी होती है उनका मीटिंग हुआ, इसके अंदर मेंबर्स ने पास किया resolution to appoint Rahul Gandhi as leader of opposition. तो ये काफी सारे बदलाव होंगे और साथ ही साथ Leader of Opposition के बारे में हम इस वीडियो के अंदर डिटेल से जानेंगे कि आखिरकार ये होता क्या है, इससे फायदा क्या मिलता है और भारत में इतिहास क्या रहा है Leader of Opposition का। तो काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आप 2025 की तैयारी करो तो हमारा जीएस फाउंडेशन का बैच ले सकते हैं जो कि कल से स्टार्ट हो रहा है। इसके अंदर आपको तीन लैंग्वेजेस में मिलेगा जो भी आप लेना चाहो, और साथ ही साथ Prelims, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी कराई जाएगी। ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और आपको यूज करना है ये कोड अंकित लाइव, ये कोड इस्तेमाल करके study iq के किसी भी बैच किसी भी कोर्स में मैक्सिमम जो डिस्काउंट है वो आप ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए जो 18वीं लोकसभा है, जो अभी लोकसभा का चुनाव हुआ था, ये एटीन्थ है, ध्यान रखिएगा। ये काफी डिफरेंट होने वाला है पिछले वाले से, क्योंकि इस बार सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बताई है कि बीजेपी का जो नंबर है वो 272 के नीचे चला गया है, जैसे कि आप देख सकते हो 240 सीट्स हैं टोटल। और जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है इनको इस बार 99 सीट्स मिली हैं। अब देखिए यहां पर क्या हुआ है, Congress party का जो टैली है वो एक्चुअली 100 हो गया है। इसका कारण यह है कि एक इंडिपेंडेंट एमपी थे महाराष्ट्र से, उन्होंने कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया है। होता क्या है कि कोई भी इंडिपेंडेंट जो एमपी है जो चुना गया है उसके पास 6 महीने का वक्त होता है। 6 महीने के अंदर अंदर अगर वो किसी भी पार्टी को ज्वाइन कर लेगा तो वो उस पार्टी का माना जाता है। तो कांग्रेस जो है एक तरह से यहां पर 100 सीट के साथ है। तो यहां पर अब बदलाव यह होगा कि Congress party को Leader of Opposition का जो दर्जा है वो मिल सकेगा, जो कि पिछले 10 साल से नहीं मिल पा रहा था। अब पहला क्वेश्चन तो यहां पर यही आता है कि Leader of Opposition का मतलब क्या है। सिंपल सी चीज है, इसके नाम से आप समझ सकते हो कि जो Leader of Opposition, opposition होता है, ही is a, ही और she is the member of parliament. सबसे पहली चीज, मतलब कि जो 543 सीट्स हैं लोकसभा की, उनमें से जो 543 लोग चुनकर आए हैं, उन्हीं में से जो सबसे सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी है, क्योंकि सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी है यहां पर, और वो लोग यहां पर जो एक तरह से गवर्नमेंट है वो बना रहे हैं, लेकिन दूसरी जो लार्जेस्ट पार्टी आपको पता है वो है कांग्रेस, वो बैठेगी ऑपोजिशन में। लेकिन ऑपोजिशन में भी क्या है कि एक ऐसा व्यक्ति होगा जो कि लीडर माना जाएगा। जैसे हम कहते हैं ना लोकसभा का लीडर कौन है, क्योंकि इस समय पीएम मोदी लोकसभा का चुनाव लड़े थे तो वो एक तरह से लीडर हो गए। तो यहां पर ऑपोजिशन में भी तो कोई लीडर होना चाहिए ताकि गवर्नमेंट से सवाल पूछ सके, बहुत सारी चीजें कर सके। तो इसी की वजह से यहां पर क्या होता है कि एक तरह का पोस्ट होता है वो एमपी को ही दिया जाता है, ठीक है। तो उसी को हम leader of opposition कहते हैं। इसका डेफिनेशन भी अगर आप देखोगे तो 1977 में एक एक्ट पास हुआ था, इसका नाम है salary and allowances of leaders of opposition in parliament act 1977। अब देखिए ये एक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि leader of opposition के बारे में ऐसा कोई आपको कॉन्स्टिट्यूशन में देखने को नहीं मिलेगा। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो हमारे संविधान में या फिर लोकसभा के रूल्स ऑफ प्रोसीजर में कहीं पर भी leader of opposition को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया, उसके बारे में बोला नहीं गया है। लेकिन क्या है ना कि आज़ादी के बाद से ही अगर आप देखोगे एक तरह से ये प्रैक्टिस चली आ रही थी कि यहां पर जो दूसरी पार्टी है जो ऑपोजिशन में है उनमें से सबसे बड़ी जो पार्टी होगी ऑपोजिशन की, उनमें से एक व्यक्ति को leader of opposition चुना जाता। अब इसमें भी क्या था कि एक एक रूल बना दी, मतलब कि देखिए यहां पर कोई संविधान के अंदर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन एक तरह का बेसिक फ्रेमवर्क चलता आ रहा था जिसमें यह बोला गया कि उसी पार्टी में से चुना जाएगा जिसके पास 1/10 ऑफ हाउस नंबर होगा। मतलब कहने का मतलब है कि लोकसभा में टोटल कितने मेंबर हैं, 543। अब इसमें इनफैक्ट 540, 545 हैं क्योंकि आपको पता है यहाँ पर दो राष्ट्रपति चुनकर भेजते हैं। तो 545 का 10% कितना हुआ, ये होता है आपका 55। तो उस पार्टी के पास कम से कम 55 सीट्स होनी चाहिए, तब उस पार्टी के किसी व्यक्ति को leader of opposition चुन लिया जाता है, जो भी वो पार्टी तय करती है। तो यहां पर क्या है कि 1/10, आपको एक और चीज पता होना चाहिए कि ये कोरम का भी नंबर होता है, क्योंकि लोकसभा चलाने के लिए कम से कम 10% मेंबर मौजूद होने चाहिए। अगर मान लो 50 मेंबर मौजूद हैं लोकसभा में तो लोकसभा वर्क नहीं करेगा, उसको एडजर्न करना पड़ेगा। तो यहां पर इसी की वजह से ये 1/10 वाला नंबर रखा गया था। अब क्वेश्चन ये है कि आज के डेट में ये इतना मायने क्यों रखता है? मायने इसीलिए रखता है क्योंकि 2014 से लेकर अभी तक कोई भी leader of opposition हमारे लोकसभा में नहीं था। इसका सिंपल कारण यह है कि Congress Party का अगर आप देखोगे, मुझे याद है शायद 2014 में जो चुनाव हुआ था, प्रधानमंत्री मोदी जब बने थे, तब मुझे याद है शायद 45 के आसपास सीट्स मिला था। और 2019 में भी आपको याद होगा, I think शायद Congress Party को 52 सीट्स मिला था, जिसकी वजह से यहां पर 55 सीट्स ना होने की वजह से वो leader of opposition का दर्जा नहीं ले पाए थे। लेकिन अब यहां पर क्या है कि टोटल 100 हो गया है। जैसा मैंने आपको बताया, महाराष्ट्र के जो एमपी हैं विशाल पाटिल, उन्होंने अपना सपोर्ट Congress Party को दे दिया है, ठीक है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि भारत में ये जो leader of opposition है ये कब से इमर्ज हुआ है। देखो वैसे तो मैंने आपको बोला कि जनरल सेंस में आज़ादी के बाद से ही जब पहला लोकसभा का चुनाव हुआ था 1951-52 में, तब से ही ये चलते आ रहा है। लेकिन ऑफिशियल तरीके से अगर आप देखोगे तो 1969 में जाकर पहली बार Leader of Opposition को रिकॉग्नाइज किया गया था। और इसका कारण भी मैं आपको बताता हूं। आपको याद होगा Congress party ब्रेक हो गई थी। एक तरफ इंदिरा गांधी जी की कांग्रेस हो गई थी जिसका नाम है इंडियन नेशनल कांग्रेस आर, और दूसरा हो गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, जो ओल्ड वाली कांग्रेस थी। तो यहां पर क्या है कि उस समय जो Leader of Opposition बनाया गया ओल्ड वाले कांग्रेस से, वो थे राम सुभाग सिंह, ठीक है। ये पहले व्यक्ति बने फॉर्मल तरीके से जिनको Leader of Opposition रिकॉग्नाइज किया गया था। ध्यान रखिएगा, राम सुभाग सिंह। फिर उसके बाद क्या होता है, सिक्स्थ लोकसभा, बेसिकली इमरजेंसी के बाद आपको याद होगा 1977 में जो चुनाव होता है Congress party हार जाती है। तो उसके बाद आप देखोगे तो अगले दो तीन वर्षों में यहां पर Yashwant Rao B Chavan, CM Stephen और जगजीवन राम, इनको Leader of Opposition बनाया गया था। लेकिन इसमें भी एक ट्विस्ट है। देखिए 1977 तक कोई भी एक्स्ट्रा पर्क या एमोलमेंट्स नहीं दिया जाता था Leader of Opposition को। कहने का मतलब यह है, मैंने आपको बताया था कि 1977 में यह एक्ट पास हुआ था, salary and allowances of leaders of opposition in parliament act 1977। तो तब से लेकर एक्स्ट्रा जो भी पर्क वगैरह देना है वो Leader of Opposition को दिया जाने लगा 1977 से। खैर नाइन्थ, नाइन्थ लोकसभा से लेकर फिफ्टींथ लोकसभा के बीच में भी आप देखिए, मतलब मोदी जी के आने के पहले पहले यहां पर राजीव गांधी, एल के आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी, पीवी नरसिम्हा राव, शरद पवार, सोनिया गांधी, सुषमा स्वराज, सभी को Leader of Opposition का दर्जा मिला था। खैर अब फाइनल क्वेश्चन यहां पर यह है कि अगर किसी को Leader of Opposition रिकॉग्नाइज किया जाता है तो उसको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। देखो दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात आपको याद होगा कि पार्लियामेंट के अंदर कई सारे कमिटीज होती हैं, जैसे public accounts committee, public undertakings committee, estimate committee, joint parliamentary committee, इन सभी में Leader of Opposition होते ही होते हैं सबसे पहले। फिर दूसरा आपको याद होगा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कई सारे व्यक्तियों का भी सिलेक्शन किया जाता है, तो स्टैट्यूटरी बॉडीज भी होती हैं कई सारी, जैसे central vigilance commission, central information commission, CBI, NHRC, Lokpal. तो इनमें कौन-कौन से मेंबर्स होंगे उसमें अक्सर आप देखते होंगे प्राइम मिनिस्टर होते हैं उस कमेटी के अंदर, फिर उसमें Leader of Opposition अक्सर होते हैं। अभी क्या था पिछले 10 साल से, क्योंकि कोई भी Leader of Opposition नहीं था, यहां पर लिखा जाता था leader of the single largest party, मतलब आफ्टर गवर्नमेंट जो दूसरी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है उसको हम इस कमेटी के अंदर लेंगे। तो ऑफिशियल सरकार ने नहीं रिकॉग्नाइज किया था, लेकिन स्टिल यहां पर उनको इंक्लूड किया जाता था। तो इसकी वजह से Leader of Opposition का पद बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा अगर हम सैलरी और अलाउंसेस की बात करें, देखो यहां पर सैलरी वगैरह में कोई डिफरेंस नहीं है, जो बाकी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को सैलरी मिलती है, अलाउंसेस मिलते हैं, वही सारी चीज यहां पर उनको भी मिलता है। लेकिन हाँ, इसमें एक्स्ट्रा दो हजार रुपए और दिया जाता है as a sumptuary allowance. Sumptuary allowance का मतलब होता है कि बेसिकली आप समझिए Leader of opposition है, अब उनके घर में तो कई लोग आएंगे, आए दिन कोई ना कोई आता रहेगा, मिलेंगे, चाय कॉफ़ी होगा, नाश्ता होगा, तो उनका खर्चा होगा। तो इसके लिए सरकार क्या करती है, हर महीने लगभग दो हज़ार रुपये देती है, जो कि आज के डेट में मुझे लगता है कि बढ़ा देना ही चाहिए। दो हज़ार तो कुछ भी नहीं है ना महीने का, मतलब इट्स नथिंग। तो दो ही लोग आएंगे तो उसी में दो हज़ार खर्च हो जाएगा। खैर, यहाँ पर अगर हम रेसिडेंस की बात करें तो leader of opposition के बारे में अगर हम रेसिडेंस देखें तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है उनको एक बड़ा रेसिडेंस मिलता है इस केस में, और उसके रेसिडेंस की देखभाल की जिम्मेदारी वगैरह जो है, घर वगैरह, वो सब कुछ सरकार के द्वारा ही देखा जाता है, उसका सारा खर्चा। हाँ, इन केस जैसे बोला जाता है कि अगर leader of opposition की मृत्यु हो जाती है इन केस अनफॉर्चुनेटली, तो उस केस में उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं एक महीने तक उस घर का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक महीने के बाद खाली करना होगा, अदरवाइज अगर वहीं पर वो रहते हैं तो यहाँ पर जो भी चार्जेस वगैरह हैं, रेंट वगैरह, उनको पे करना होगा। तो यही पूरा वीडियो था regarding leader of opposition. And देखिए Rahul Gandhi जी को लेकर अभी क्या है कि प्रस्ताव पारित किया गया है, I am sure कि Rahul Gandhi इसको एक्सेप्ट कर लेंगे, ऐसा बताया जा रहा है। एंड फाइनली आप कह सकते हो हमारे लोकसभा के अंदर एक leader of opposition होने वाले हैं। खैर, जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट को और किस नाम से बुलाया जाता है? इन ऑप्शंस में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code Ankit live to get maximum discount, जो कि कल से स्टार्ट हो रहा है। Don't forget this. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।